नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है अमिच चक्रवर्ती, मैं साइकॉन ग्रूप अफ कंपनीज का डिडेक्टर हूँ और पोर्टूबल यूपीवीसी विंडो मैनेफेक्टरिंग मशीन्स का इन्वेंटर हूँ आज बात करने वाले है कि आपको यूपीवीसी विंडोस और डोस बनाने के लिए आटोमेटिक या सेमी आटोमेटिक मशीन्स खरीदने की जरूरत क्यू नहीं है अगर आप UPVC Windows और DOS का काम बस शुरू ही कर रहे हैं, तो मुझे नहीं लगता कि शुरूआत से ही आपके पास दिन में 10 से 15 Windows से ज़्यादा ओर्डर होने वाले हैं ऐसा बहुत ही कम फैक्टरीज होते हैं, जिनके हर महीने शुरूआत से ही 200 या 300 से ज़्यादा Windows का ओर्डर होता है आप मेंसे कई लोग होंगे जो UPVC Windows और DOS जैसा प्रोफिटिबल काम शुरू तो करना चाहते हैं, पर आपका बजेट थोड़ा टाइट है, थोड़ा लिमिटेड है और शुरूआत में अगर आपके पास सिर्फ 200 से 300 Windows का ओर्डर ही आने वाला है हर महीने, तो क्या मतलब बनता है कि 2000 से 3000 का प्रोड़क्शन वाला मशीन शुरूआत में ही खरीदा जाए UPVC Windows और DOS manufacturing करने के लिए एक semi-automatic plant मैं हापे automatic की बाद भी नहीं कर रहा हूँ, semi-automatic setup ही आपको शुरुआद में 15 से 20 लाग का investment मांगेगी 3000 square feet का जगा चाहिए होगा आपको और उन मशीनों को चलाने के लिए महंगे salary देने वाले लोग भी रखने पड़ेंगे और दूसरी तरफ अगर आप UPVC Windows को portable machine से बनाना चाहते हैं तो आपको चाहिए सिर्फ 500 square feet की जगा बहुत ही थोड़ा सा investment और इन मशीनों को आप किसी को भी train करवा के Windows बना सकते हैं ये इतना ही आसान है और मज़े की बात ये है कि इन मशीनों को खरीदने का cost आपका एक या दो building करके ही आ जाएगा और उसके बाद आप tension free और जब आपकी UPVC Windows और Doors की बिक्री बढ़ जाए तो आप कभी भी बड़े और महंगे machines खरीद सकते हैं आपका पैसा है आप कभी भी खर्च करें तो अ तब तक के लिए वीडियो को लाइक कीजे और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा जै हिंद